एक और गलतफहमी जो कि मैंने कई पेशेंट्स से सुनी है, उन्हें डर होता है कि एक बार उनको इंसुलिन पे शुरू किया तो उनको हमेशा इंसुलिन लेनी पड़ेगी। ऐसा संभव है कुछ पेशेंट्स के साथ कि उनको ऐसा करना पड़े कि उनकी, हमने जो बताया कि पेनक्रियास इतनी कमज़ोर हो गई है कि अब बाहर से बॉडी में इंसुलिन देनी पड़ेगी, दवाओं का गोलियों का भी कोई असर नहीं हो रहा कि शक्कर को नॉर्मल रखा जा सके। और मैंने कहा कि उसमें कोई गलती नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इंसुलिन लेने में। आज की तारीख में इंसुलिन बहुत प्योर है। पर मैं आपको यह बता दूं कि अगर आपकी इंसुलिन की ज़रूरियात इसलिए आई कि आपकी बॉडी को एक स्ट्रेस था, आपको निमोनिया हो गया था, आपको खून में इन्फेक्शन हो गया था, आपको जुकाम हो गया था, साइनसाइटिस हो गई थी, कोई भी दूसरा कारण हो गया था अक्यूट, तो या आपको प्रेगनेंसी थी तो उसकी वजह से आपको इंसुलिन लेनी पड़ी थी, तो एक बार वो चीज़ चली गई आपकी बॉडी से तो अच्छे चांसेस हैं कि आपको इंसुलिन फिर आगे कंटिन्यू ना करनी पड़े। तो ऐसा ना सोचें कि एक बार इंसुलिन लेनी शुरू की तो हमेशा इंसुलिन लेनी ही ज़रूरी है। कई केसेस में एक बार इंसुलिन लेनी शुरू की, उसके बाद जो प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर हैं जिनकी वजह से इंसुलिन लेनी शुरू करनी पड़ी, एक बार वे चले गए, वे कंट्रोल में हो गए, तो हो सकता है आपको आगे इंसुलिन लेना कंटिन्यू नहीं करना पड़े।